मैं पिछले तेरह माह और सात दिन से इस लड़की की मोहब्बत में मुब्तला हूँ। उस लड़की को शायद मालूम नहीं है कि मैं उससे प्यार करता हूँ। उसका नाम जीनी है, वो एक बेकरी में काम करती है। बेकरी मेरे घर से थोड़ी ही दूर है, आतनी दौर के। मैं अपने कमरे की खिड़की से बेकरी देख सकता हूँ। कभी कभार जीनी किसी काम से जब बेकरी के बरामदे में निकलती है तो मुझे उसकी झलक नजर आ जाती है। मुझे मालूम है कि वो किस तरह के कपड़े पहनती है। इसके सैंडलों का रंग भी मुझे मालूम है। वह थोड़े थोड़े दिनों बाद अपने सैंडल तब्दील करती रहती है और उसके पास चार जोड़े सैंडलों के हैं। ये मुझे इसलिए मालूम है क्योंकि मैं उससे मोहब्बत करता हूँ और उसकी हर चीज़ और हर हरकत को नोट करता हूँ। मैं अक्सर बलावजा बेकरी में जाता रहता हूँ, कभी डबल रोटी, कभी दूध तो कभी दही लेने के बहाने। जीनी मुझे देखती है और मुस्कुराकर मुझसे पूछती है, आपको क्या चाहिए? और मतलूबा चीज़ें फेंक कर पूछती है, और कुछ? और मैं कहता हूँ शुक्रिया, बस अल्लाह मेरी बच्ची को हमेशा खुश रखे। ऐसे घर में आकर कौन खुश नहीं होगा जहां मुझ जैसी सास हो जो माँ से बढ़कर हो। खाला ने अपनी तारीफ का मौके हाथ से जाने नहीं दिया था। जी जी ठीक कहा खाला आपने, सभी हाजरीन ने कहा। खूब रौनक लगी थी। छोटी चची की दोनों नौब्याहता बहुएं भी शामिल थीं। शरबत खजूर से रोज़ा खोलकर मर्द सब नमाज को चले गए तो ख़वातीन भला क्यों पीछे रहते। मिलकर सबने नमाज पढ़ा ली। मर्दों के आते ही रबाह अरूसा और दूसरी रिश्तेदार बच्चियां दस्तरख्वान बिछाने में लग गईं। बिरयानी की उश्तहा अंगेज खुशबू ने सबकी भूख चमका दी थी। रूसा भाई लाना तो अपने लडिन मामों के वास्ते बिरयानी की ख्वाब। रूसा ने पूरा काब बढ़ाई। खाला चारों तरफ देख रही थी कि किस किस तक सब अशिया पहुंच रही हैं या नहीं। आप नान लीजिए, भाभी बेगम खाला ने बड़ी ममानी की तरफ नान का हाट पाट बढ़ाया।